हेलो बच्चों, अभी हम पढ़ेंगे NCERT Class नाइन का अध्याय नंबर वन है, हमारे आसपास के पदार्थ का। हम यहाँ पे part-2 पढ़ेंगे। पार्ट वन अभी यहाँ पर हमें पढ़ चुके हैं। पार्ट वन में क्या पढ़ा था हमने? पदार्थ का भौतिक स्वरूप और पदार्थ के कणों के अभिलाक्षणिक गुण। part-2 में अभी हमें क्या क्या पढ़ेंगे? पदार्थ की अवस्थाएं, क्या पदार्थ अपनी अवस्था बदल सकता है, या वाष्पीकरण। ये तीन चीजें अभी यहाँ पे अभी पढ़ेंगे। क्या है पदार्थ की अवस्थाएं? हमारे आसपास के पदार्थों को ध्यान से देखें, ये कितने प्रकार के। हम पाते हैं कि पदार्थ अपने तीन रूप में होता है, ठोस, द्रव और गैस। कोई भी पदार्थ है तीन रूप में होगा, ठोस में होगा, ये द्रव में होगा, या गैस। ये तीनों अवस्था उसके कणों की विभिन्न विशेषताओं के कारण होती है। तो तीन अवस्थाओं के गुणों का यहाँ पे अभी हम अध्ययन करेंगे, ठोस का भी, द्रव का भी और गैस का भी। पहले हम पढ़ेंगे ठोस अवस्था। ये क्रियाकलाप है 1.9 क्या है? निम्नलिखित वस्तु को एकत्रित करें, पेन, किताब, सुई और लकड़ी की छड़। ठीक है, इन वस्तुओं के चारों ओर पेंसिल घुमाकर इनके आकार का रेखाचित्र बनाएं। कहीं पे भी प्लेन पेपर पे रख के इनकी रेखाचित्र बनाएं। इन सभी का निश्चित आकार, स्पर्श सीमाएं, स्तर, आयतन है। क्या इन पर हथौड़ा मारने, खींचने, गिराने से क्या होता है? पेन है, किताब है, सुई है, पेंसिल, लकड़ी के छड़ पे पत्थर हथौड़ा मारते तो क्या होता है? क्या इनका एक दूसरे में विसरण संभव है? बल लगाकर इनके संपीड़न करने का प्रयास करें तो क्या संपीड़न होता है? तो ये क्या कहना चाहता है कि इस पर कुछ मारते तो क्या इसका आकार चेंज होता है, या इसको कोई दबाते हैं, प्रेशर डालते तो क्या इसका आकार चेंज होता है। तो, तो अभी हम यहाँ पढ़ेंगे जो उपयुक्त उदाहरण है सभी ठोस थे, चाहे पेन हो चाहे लकड़ी हो, सारे ठोस थे। तो हम देख सकते हैं कि सभी का एक निश्चित आकार, स्पर्श सीमाएं, स्तर, आयतन यानी नगण्य संपीड़न होता है। जो शॉर्ट चीजें ठोस पदार्थ होते हैं उसका आयतन होता है, उसको हम संपीड़न नहीं करते हैं, संपीड़ितता नगण्य होती है। वो क्यों? ठोस पदार्थ है। बाएं बगाल लगाने पर भी ठोस आकार अपने आप को बनाए रखता है। सुई है, लकड़ी है, उस पर कितना ही बाएं आकार प्रेशर लगा दो वो स्वरूप नहीं बदलता, क्यों? वो ठोस है।
बल लगाने पर ठोस पदार्थ के टूट जाती है। सुई है, थोड़ी ज़्यादा मुड़ोगे टूट जाएगी, लेकिन आकार नहीं बदलेगी। लेकिन इनका आकार नहीं बदलता, इसलिए वो दृढ़ होती, मजबूती, ठोस होती है। तो यहाँ पे कुछ विचार हैं, निम्नलिखित विचार करना है। रबर बैंड को क्या माना जाए, क्या खींचकर इसका आकार बदला जा सकता है, क्या ये ठोस है? नंबर दो क्या है? विभिन्न आकार के बर्तनों में रखने पर चीनी, नमक उन्हीं बर्तनों के आकार ले लेती, क्या ये ठोस है? स्पंज क्या यह ठोस है, लेकिन ये फिर भी इसका संपीड़न संभव नहीं है, क्यों? हमने तीन चीज़ें पढ़ी, उसका भी यहाँ पे हल देखते हैं अभी। ये सभी ठोस ही हैं, क्योंकि बाह्य बल लगाए जाने पर रबर बैंड का आकार बदलता है, बल हटाने पर यह पुनः अपने मूल आकार में आ जाता है, अत्यधिक बल लगाने पर टूट जाता है। कोई रबर बैंड है उसको बाएँ आकार लगाए तो मुड़ जाएगा, फिर छोड़ते हुए अपने आकार में आ जाती है, नहीं ज़्यादा बल लगाते तो वो टूट जाती है। अब नंबर दो क्या है, ये हम शर्करा नमक को अपने हाथ में लें या किसी प्लेट या जार में रखें तो इनके क्रिस्टलों के आकार नहीं बदलते हैं। क्रिस्टलों का आकार उतना ही रहता जो है वो छोटा बड़ा नहीं होता है। तीसरा क्या है, स्पंज होता है उसमें बहुत छोटे छिद्र होते हैं जिनमें वायु का समावेश होता है। जब इसे दबाते हैं तो वायु बाहर निकलती है और इसका संपीड़न होता है। स्पंज होता है उसको दबाते हैं वो दब जाता है, क्यों वायु होती है संपीड़न होता है। हमने ठोस अवस्था पढ़ी, अभी हम पढ़ेंगे द्रव अवस्था। दूसरा रूप क्या है, द्रव अवस्था। तो यहाँ पे क्रियाकलाप दे रखा है, क्या है क्रियाकलाप? निम्नलिखित वस्तुओं को एकत्रित कीजिए, जल, खाना पकाने का तेल, दूध, जूस और शीतल पेय। विभिन्न आकार के बर्तन प्रयोगशाला के मापक सिलेंडर की सहायता से इन बर्तनों में 50 एम एल पर निशान लगा दें। सभी लेंगे और निशान लगा देंगे। इन द्रवों को फर्श पर डाल देने पर क्या होगा? किसी एक द्रव्य का 50 एम एल नाप कर विभिन्न बर्तनों में क्रमशः एक एक करके डालें, क्योंकि प्रत्येक बार आयतन एक समान नहीं होता है। क्या द्रव्य का आकार एक समान रहता है? द्रव को एक बर्तन दूसरे बर्तन में उड़ने पर क्या आसानी से बहता है? तो अभी ये प्रेक्षण किए हैं, उसमें अभी समझेंगे कि प्रेक्षण से पता चलता है कि द्रव्य का आकार नहीं लेकिन आयतन निश्चित होता है। आकार निश्चित नहीं होता, आयतन निश्चित होता है, क्यों? उतना ही जगह घेरता है।
जिस बर्तन में इन्हें रखा जाए वे उसी का आकार बदल लेता है। छोटे बर्तन रखेंगे तो उसके हिसाब से आकार, बड़े में रखो तो बड़ा, चौड़ा, मोटा, पतला, उसके हिसाब से वो आकार बदल लेता है। द्रवों में बहवा होता है, वो चलता है, आकार बदलता है, इसलिए ये दृढ़ नहीं लेकिन तरल होते हैं। ठीक है, तरल होते हैं। जिस दिशा में जहाँ उसको अगर बह देते हैं तो वो बह जाता है। जिस बर्तन में डालते हैं उसी का वो आकार स्वरूप लेता है। तो हमने क्रियाकलाप 1.45 के संदर्भ में हमने देखा कि ठोस और द्रव का विसरण द्रवों में संभव है। ठोस और द्रव का विसरण है वो द्रव में संभव है। वातावरण की गैसें विसरित होने पर जल में घुल जाती है। गैसें ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड जलीय जंतुओं पौधों के लिए अनिवार्य हैं। ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन जंतुओं के लिए और कार्बन डाइऑक्साइड पौधों के लिए अनिवार्य हैं। सभी जीवधारी अपने निर्वाह के लिए श्वास लेते हैं। जलीय जंतु जल में घुली ऑक्सीजन के कारण श्वास लेते हैं। इस तरह से हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि द्रव में ठोस, द्रव और गैस तीनों का विसरण संभव है। ठोसों की अपेक्षा द्रवों में विसरण की दर अधिक होती है। विसरण की दर किसमें अधिक होती है? ठोसों की अपेक्षा द्रव में। ऐसा इसलिए कि द्रव अवस्था में पदार्थ के कण स्वतंत्र रूप से गति करते हैं। क्या करते हैं? स्वतंत्र रूप से गति करते हैं। ठोस की अपेक्षा द्रवों के कणों में रिक्त स्थान भी अधिक होता है। द्रव कणों में रिक्त स्थान ज़्यादा होता है, ठोस में कम होता है। तीसरी अवस्था हम यहाँ पे पढ़ेंगे गैसीय अवस्था। आपने कभी उस गुब्बारे वाले पे ध्यान दिया जो गैस के एक ही सिलेंडर से बहुत सारे गुब्बारों में हवा भरता है? उसे पता लगा है कि एक सिलेंडर से कितने गुब्बारे भरता है। उसे पूछिए कि सिलेंडर में कौन सी गैस है। यह एक क्रियाकलाप है। 100 एम एल की तीन सीरीज लें, उनके सिरे को रबर के कॉर्क से बंद कर दें। चित्र 1.4 में दिखाया है। रबर के कॉर्क से नीचे ये नीचे वाला पार्ट है वो बंद कर दें। सभी सीरिंजों के पिस्टन को हटा दें। का पिस्टन है ऊपर जो, उसको हटा दें। पहली सीरीज में हवा रहने दें, दूसरी में जल और तीसरी में चौक के टुकड़े भर दें। तीन सीरीज ले, पहले में जल, दूसरी में पहले में हवा, दूसरी में जल, तीसरे में चौक के टुकड़े। पिस्टन को वापस सीरीज में लगाएँ, पिस्टन को वापस लगा दें। सीरीज के पिस्टन की गतिशीलता आसान करने के लिए उस पर थोड़ी वैसलीन लगा दें। गतिशीलता के लिए थोड़ा उसमें वैसलीन लगा दें। अब पिस्टन को सीरीज में डालकर संपीड़न करने का कोशिश करें। पिस्टन है ना, जो ढक्कन है उसको डाल के दबाएँ, संपीड़न करें। आपने देखा किस स्थिति में पिस्टन आसानी से अंदर चला जाए। फिर परीक्षण से आपने क्या अनुमान लगाया? हमने क्या क्या डाला? हवा, जल और चौक किसमें आसानी से जाते हैं, ये प्रयोग किया हमने। तो प्रयोग करने पे हमने देखा कि ठोस द्रवों की अपेक्षा में गैस की संपीड़नता कंप्रेशन काफ़ी अधिक होता है। हमारे घरों में खाना बनाने में उपयोग की जाने वाली द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस एलपीजी, जिससे हम घर का खाना बनाते हैं, अस्पतालों में दिए जाने वाले ऑक्सीजन सिलेंडर में संपीड़ित गैस होती है। आजकल वाहनों में ईंधन के रूप में संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी का उपयोग होता है। संपीड़ितता काफ़ी अधिक होने के कारण गैस के अत्यधिक आयतन को एक कम आयतन वाले सिलेंडर में संपीड़ित किया जा सकता है एवं आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है। गैस जैसे हम सिलेंडर में भर-, भरते हैं, घरेलू कनेक्शन के रूप में यूज लेते हैं, उसको संपीड़ित करके ही भरा जाता है। हमारी नाक तक पहुँचने वाली गंध से बिना रसोई में प्रवेश किए ही हम जान सकते हैं कि क्या पकाया जा रहा है। गंध हम तक कैसे पहुँचती है? खाने की गंध के कण वायु में मिल जाते हैं और रसोई से फैलकर हम तक पहुँच जाते हैं। ये गंध के कण और दूर भी जा सकते हैं। पके हुए गर्म खाने की महक हमारे आसपास तक कुछ ही क्षणों में पहुँच जाती है। इसकी तुलना ठोस या द्रव के विसरण से करें। कणों की तेज गति और अत्यधिक दृश्यता कारण गैसों का अन्य गैसों में विसरण बहुत तीव्र होते हैं। अभी हमने देखा है कि ठोस का कम विसरण होता है, ठोस के बाद में द्रव्य का थोड़ा ज़्यादा होता है, द्रव्य के बाद में गैस का और ज़्यादा होता है। ये जो प्रैक्टिकल कर रखा है, ठोस में दे रखा है कि वो ये देखो पास पास में है, फिर द्रव्य में दो नंबर में थोड़े दूर दूर वो विसरण कर रहे हैं, तीन नंबर में गैस में दे रखे हैं और दूर दूर वो जल्दी जल्दी विसरण कर जाता है।
क्या लिखा है? गैसीय अवस्था में कणों की गति अनियमित और अत्यधिक तीव्र होती है, बहुत ही फास्ट होती है। इस अनियमित गति के कारण ये कण आपस में और बर्तन की दीवारों से टकराते हैं। इतनी तेज होती कि बर्तन की दीवारों से टकराते हैं। बर्तन की दीवार पर गैस कणों द्वारा प्रति इकाई क्षेत्र पर लगे बल के कारण गैस का दबाव बढ़ जाते हैं। इतने तेजी से टकराते हैं कि यहाँ पे इकाई क्षेत्र पर बल के कारण गैस का दबाव बढ़ जाता है। अभी हम पढ़ेंगे क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है। हमने तीन स्वरूप पढ़ लिए, ठोस, द्रव, गैस। अभी पढ़ेंगे क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है। इस परीक्षण से हम जानते हैं कि जल पदार्थ की तीन अवस्था में रह सकते हैं। जल है पहले क्या, ठोस में रहे जैसे बर्फ में, द्रव मतलब जल में, गैस मतलब वाष्प में। जल की तीन अवस्था, ठोस यानी बर्फ, द्रव यानी जल, गैस यानी वाष्प। अवस्था बदलने के दौरान पदार्थ के अंदर क्या होता है, अवस्था के परिवर्तन से पदार्थ के कणों पर क्या प्रभाव पड़ता है, क्या हम इन तीनों प्रश्नों का उत्तर नहीं खोजना चाहिए? चलो खोजते हैं। पहला क्या है, तापमान परिवर्तन का प्रभाव। जब तापमान को परिवर्तन करते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है। एक क्रियाकलाप है, क्या पढ़ते हैं। एक बीकर में 150 ग्राम बर्फ का टुकड़ा लें एवं चित्र 1.6 के अनुसार उसे प्रयोगशाला में थर्मामीटर को इस प्रकार लटका दें कि थर्मामीटर का बल्ब बर्फ को छू रहा हो। चित्र कौन सा आप यहाँ पे चित्र 1.6 है, देख सकते हैं, वो चित्र है। अभी क्या क्या हम लिख पढ़ते हैं, लिखा है। धीमी आंच पर बीकर को गर्म करना शुरू करें। धीमी आंच पर इसको गर्म करें। जब बर्फ पिघलने लगे तो तापमान को नोट कर लें। जब बर्फ पिघलता है तो उसके तापमान को नोट करें कि कितने डिग्री पे पिघल रहा है। जब संपूर्ण बर्फ जल में परिवर्तित हो जाए तो पुनः तापमान नोट करें। जब पिघलना शुरू होता तब करें, पूरा पिघल जाता तब करें और ठोस से द्रव अवस्था में होने वाले परिवर्तन के परीक्षण को नोट करें। तो ठोस में से द्रव यानी जल में बदलता है उस परीक्षण को नोट करें। अब बीकर में कांच की छड़ डालें और हिलाते हुए गर्म करें जब तक जल उबलने न लगे। थर्मामीटर की माप पर बराबर नजर रखें। जब अधिकतर जल वाष्प न बन जाए, जल के द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में बनने वाले परीक्षण को भी नोट करें। जब ये जल में बदलता है तब नोट करें और गैस में बदलता है तभी नोट करें।
ठोस के तापमान को बढ़ाने पर उसके कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। ठोस के तापमान को बढ़ाते हैं उसके कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। गतिज ऊर्जा में वृद्धि होने के कारण कण अधिक तेजी से कंपन करने लगते हैं। कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है, कंपन तेजी से कंपन करने लग जाते हैं। ऊष्मा के द्वारा प्रदत्त की गई ऊर्जा कणों के बीच के आकर्षण बल को पार कर लेती है। इस कारण कण अपने नियत स्थान को छोड़कर अधिक स्वतंत्र होकर गति करने लगते हैं। एक अवस्था ऐसी आती है कि ठोस पिघल कर द्रव में परिवर्तित हो जाता है। ये दो दो चित्र लिखा गया है। पहला चित्र क्या है? बर्फ का जल बनने की प्रक्रिया। दूसरा है जल से वाष्प बनने की प्रक्रिया। ये क्या है? द्रव बनने की, क्यों उसमें हमने बर्फ डाला है, बीकर है, कांच के छड़, थर्मामीटर, लोहे का स्टैंड है, बर्नर। यहाँ पे हमने आग लगाई, इसमें बर्फ से पानी बनता है और दूसरे में वाष्प बनता है, क्यों यहाँ पे जल डाला हमने। थर्मामीटर से यहाँ पे हम नोट किया है। जिस तापमान ठोस पिघल कर द्रव बन जाता है उसे हम गलनांक कहते हैं। आपको ये ध्यान रखना, गलनांक किसे कहते हैं, परीक्षा में क्वेश्चन आ सकता है कि गलनांक किसे कहते हैं। जिस तापमान पर ठोस यानी बर्फ पिघल कर द्रव में बन जा द्रव बन जाता है, पानी बन जाता है, उसे हम गलनांक कहते हैं। अब ये क्या लिखा है, इंपॉर्टेंट है, किसी ठोस का गलनांक उसके कणों के बीच के आकर्षण बल के सामर्थ्य को दर्शाते हैं। अब देखते हैं बर्फ का गलनांक कितना होता है, यह भी क्वेश्चन आ सकता है। बर्फ का गलनांक कितना होता है, दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक छः के। गलने की प्रक्रिया यानी ठोस से द्रव अवस्था में परिवर्तन को संगलन भी कहते हैं, गलनांक भी कहते हैं, संगलन भी। किसी ठोस के गलने की प्रक्रिया में तापमान समान रहता है, ऐसे में उसमें ऊर्जा कहाँ जाती है। गलने के प्रयोग की प्रक्रिया के दौरान आपने ध्यान दिया होगा कि गलनांक पर पहुंचने के बाद जब तक संपूर्ण बर्फ नहीं पिघल जाती तापमान नहीं बदलता। क्या लिखा? जब तक संपूर्ण बर्फ नहीं पिघलती तब तक तापमान नहीं बदलता है। बीकर को ऊष्मा प्रदान करने के बावजूद भी ऐसा ही होता है। कणों के पारस्परिक आकर्षण बल को वशीभूत करके पदार्थ की अवस्था को बदलने से इस ऊष्मा का उपयोग होता है। चूँकि तापमान में बिना किसी तरह की वृद्धि दर्शाए इस ऊष्मीय ऊर्जा को बर्फ अवशोषित कर लेता है। जब तक पानी नहीं मिलता उसी ऊर्जा को अवशोषित कर लेता है, तापमान परिवर्तित नहीं होता है।
ये माना जाता है कि बीकर में ली गई सामग्री में छुपी रहती है, जिसे गुप्त ऊर्जा, जिसे हम कौन सी ऊर्जा बोलते हैं? गुप्त ऊर्जा। या गुप्त का अभिप्राय छुपी हुई से मतलब वायुमंडलीय दाब पर यह ठोस को उसके गलनांक पर द्रव्य में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे संगलन की प्रस्तुत ऊष्मा कहते हैं। अर्थात जीरो डिग्री सेल्सियस प्लस दो सौ तिहत्तर के पर जल के कणों की ऊर्जा उसी तापमान पर बर्फ के कणों की ऊर्जा से अधिक होती है। क्या जल के कणों की ऊर्जा है वो तापमान पर बर्फ के कणों की ऊर्जा से अधिक होती है। जब हम जल में ऊष्मीय ऊर्जा देते हैं, ऊष्मीय यानी आग लगाते हैं, तो कण अधिक तेजी से गति करते हैं। एक निश्चित तापमान पर पहुंचकर कणों में इतनी ऊर्जा आ जाती है कि वे परस्पर आकर्षण बल को तोड़कर स्वतंत्र हो जाती है। एक ऐसी ऊर्जा दे आती है उसमें एक समय पे जब वो आप तोड़ के एक दूसरे को परस्पर आकर्षण बल को तोड़कर स्वतंत्र हो जाते हैं। इस तापमान पर द्रव्य गैस में बदलना शुरू हो जाता है। वो तापमान आता है, उस तापमान पे क्या होता है, एक ऐसा चरण आता है कि वो द्रव्य से गैस में बदलना शुरू हो जाता है। वायुमंडलीय दाब पर यह तापमान जिस पर द्रव्य उबलने लगता है उसे क्वथनांक कहते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना, क्वथनांक किसे कहते हैं, जिस तापमान पर द्रव्य से गैस गैस बदलता हो क्वथनांक, जिस तापमान पे ठोस से द्रव्य बनता हुआ है गलनांक। क्वथनांक समष्टि गुण है। द्रव के सभी कणों को इतनी ऊर्जा मिल जाती है कि वाष्प में बदल जाते हैं। तो जल के लिए तापमान कितना होना चाहिए? क्वथनांक सौ डिग्री बराबर दो सौ तिहत्तर प्लस सौ यानी तीन सौ तिहत्तर होना चाहिए। क्या आप वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा को परिभाषित कर सकते हैं? उसे उसी तरह परिभाषित कीजिए जैसे हमने संगलन की प्रस्तुत ऊष्मा को परिभाषित किया। दो सौ तिहत्तर के सौ डिग्री सेल्सियस तापमान पर भाप ऊष्मा के कणों में उसी तापमान पर पानी के कणों की अपेक्षा ऊर्जा अधिक होती है। पानी के कण उसकी ऊर्जा से इसकी भाप की अधिक होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि भाप के कणों ने वाष्पीकरण को गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा अवशोषित कर ली है। क्या क्या भाप के कणों ने वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा अवशोषित कर ली है। जैसे बर्फ से पानी में अधिक किया, उसे पानी से गैस में और अधिक अवशोषित कर लिए।
ये चित्र आप ध्यान रखना है। जब ठोस है तो उष्मा देंगे तो क्या द्रव्य बदलेगा, द्रव्य में उष्मा देंगे तो गैस बनेगा, तो गैस को शीतलता देंगे मतलब ठंडा करेंगे द्रव्य, द्रव्य को और ठंडा करेंगे तो फिर ठोस। ये चक्कर चलता रहता है। अतः तो अतः हम ये कह सकते हैं कि तापमान बदलकर हम पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदल सकते हैं। ठोस है उसको द्रव में बदलेंगे, फिर वो गैस, फिर ठंडा करेंगे तो गैस से द्रव्य, द्रव्य से ठोस। हमने सीखा कि गर्म करने पर पदार्थ की अवस्था बदल जाती है। गर्म करने पर ये ठोस से द्रव्य, द्रव्य से गैस बन जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो द्रव्य अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे गैस और, और वापस ठोस में बदल जाते हैं। कुछ पदार्थ हैं वो ठोस से गैस और गैस से फिर ठोस। कौन से देखते हैं। ये क्रियाकलाप है। क्या क्रियाकलाप? थोड़ा सा कपूर या अमोनियम क्लोराइड लें, इसे चूर्ण करके चीनी की प्याली वाष्प बना अमोनियम क्लोराइड में डाल दें। वाष्प बना अमोनियम क्लोराइड में चीनी की प्याली लें, नीचे वाली ये वाली बर्नर है, ये ठोस अमोनियम क्लोराइड है, ये वाष्प अमोनियम क्लोराइड है, ये रुई का ऊपर टुकड़ा है। एक कीप को उल्टा करके इसकी प्याली के ऊपर रख दें, उल्टा करके कीप को उसकी प्याली के ऊपर रख दें, कीप के एक सिरे पर रुई का टुकड़ा रख दें। देखते हैं क्या होता है। अब धीरे धीरे गर्म करो, ध्यान से देखें। उपरोक्त क्रियाकलाप से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं? क्या निष्कर्ष निकलता है कि द्रव्य अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था से सीधा गैस वाष्प ठोस में बदलने की प्रक्रिया का ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ऊर्ध्वपातन किसे कहते हैं कि जो पदार्थ ठोस होता है वो डायरेक्ट किसमें गैस में बदल जाता है, छोटे छोटे कणों में, वो होता है ऊर्ध्वपातन। गलना क्वथनांक भी समझा है। गलना क्या होता है? ठोस से जल बनता है, गलना जल से गैस बनता है, वो क्वथनांक कहलाता है। अभी हमने पढ़ा था ताप के कारण परिवर्तन, अभी हम पढ़ेंगे दाब के कारण परिवर्तन। दाब लगाने से क्या परिवर्तन आता है, तो ये क्या लिखा है, हम जानते हैं कि घटक कणों के बीच की दूरी में अंतर होने के कारण पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं में अंतर होता है। क्या बोलते हैं, दो कण होते हैं, उनके बीच की दूरी होती है ना, दूरी होने के कारण ही पदार्थों के बीच में विभिन्न अवस्थाओं में अंतर आता है, चाहे ठोस हो, चाहे द्रव हो, चाहे गैस हो, उसके अंतर बीच की दूरी पे निर्भर फर्क पड़ता है। जैसे किसी सिलेंडर में भरी गैस पर दाब लगाने और संपीड़न करने पर क्या होगा? कोई सिलेंडर होता है, हम उसमें दाब के साथ में गैस भरते हैं, संपीड़न है ना उसको दबाते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है? क्या इसके कणों के बीच की दूरी कम हो जाएगी? क्या आपको लगता है कि दाब बढ़ाने या घटाने से पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन हो सकता है? जैसे ये पिक्चर दे रखा है, बीच का एक पिस्टन है, एक सिलेंडर है, इसमें पिस्टन को ऊपर रखा है, आप देख रहे हैं कितना ऊपर है। सेकंड वाले में बहुत ज़्यादा दबा रखा है, थर्ड वाले में उससे भी ज़्यादा, तो पहले वाले में कम दबाया तो ये कण दूर दूर है, फिर सेकंड वाले में ज़्यादा दबाए तो कण और पास में आ गए, तो तीसरे पिक्चर जो आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा दबा रखे हैं तो कण और पास पास में आ गया। तो ये क्या होता है, दाब बढ़ाने पर पदार्थ के कणों को समीप लाया जा सकता है। तो हमने क्या सीखा है कि अभी अगर हम दाब बढ़ाते हैं तो ये कण पास में आ जाते हैं। दाब के बढ़ाने और तापमान घटने से गैस से गैस द्रव्य में बदल जाती है। क्या दिखा, दाब के बढ़ने, दाब को बढ़ाओ और तापमान को घटाओ जिससे गैस द्रव्य में बदल जाती है। जैसे हमने उस किसी सिलेंडर में गैस भरते हैं तो उसमें क्या हम दाब बढ़ाते हैं तो धीरे धीरे उसका तापमान कम हो जाता है, जिसमें हम जब टंकी को हिलाते हैं तो कैसा हमें पानी की तरह हिलता हुआ दिखता है कि वो द्रव्य में बदल जाती है। और जब इसको हाथ लगा तो कितना ठंडा फील होता है, आप करके देखना। क्या आपने ठोस CO2 के बारे में सुना है? CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड, इसे उच्च दाब पर संग्रहित किया जाता है। किस पे? उच्च दाब पर, बहुत ही ज़्यादा प्रेशर पे। जब वायुमंडलीय दाब का माप एक एटीएम एटमॉस्फेयर हो तो ठोस CO2 द्रव अवस्था में आए बिना सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती हैं। एक एटीएम पर CO2 ठोस से डायरेक्ट किसमें आ जाती है? गैस में आ जाती है, द्रव्य में नहीं बदलती। यही कारण है कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है, ड्राई बर्फ। इसको ड्राई बर्फ इसके लिए कहते हैं, ड्राई बर्फ। जब कोई भी आप सिलेंडर देखना, CO2 का सिलेंडर होता है जो आग बुझाने के लिए हम काम लेते हैं, उसको फील करके देखना बहुत ही ठंडा होता है। आप जब अगर उसको ज़्यादा टाइम तक अगर उसको आपको छू के रखते हैं तो आपका हाथ बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है, क्योंकि वो शुष्क बर्फ, ड्राई बर्फ है।
इस तरह से हम कह सकते हैं कि पदार्थ की अवस्था यानी ठोस, द्रव और गैस और दाब और तापमान के द्वारा तय होती हैं। पदार्थ की अवस्था कैसे? ठोस के द्रव्य, गैस, दाब और तापमान सभी से मिलने से कुछ न कुछ उसकी अवस्था ठोस में और द्रव और गैस में कैसे भी उसकी अवस्था चेंज होती है। जैसे ये आप पिक्चर बना रखा है, तीनों अवस्था में पदार्थ का अंतरा रूपांतरण। मैं पहले सबसे पहले ठोस की बात करता हूँ, आप देखते रहना। ठोस से मैंने संगलन किया है, संगलन किया तो क्या बन गया? द्रव्य। द्रव्य का उसमें मैंने वाष्पीकरण किया है, मतलब टेम्परेचर बढ़ाया तो क्या बन गया? गैस। वापिस उल्टा देखते हैं, गैस से स्टार्ट करें। गैस का अगर मैंने संघनन किया तो क्या बन गया? द्रव्य। और द्रव्य का मैंने फिर जमना और टेम्परेचर कम किया तो बन गया ठोस। सबसे नीचे वाला देखना, ठोस का मैं अगर ऊर्ध्वपातन करता हूँ तो गैस बनता है, वापस गैस का ऊर्ध्वपातन करता हूँ तो क्या बनता है? ठोस। ऊर्ध्वपातन किसे कहते हैं? जो ठोस से गैस बदलता है, गैस से ठोस बदलता है। वाष्पीकरण, द्रव से गैस बनता है, वाष्पीकरण। तो ये आपकी परिभाषा भी ध्यान रखनी काम में आ सकती है। अभी हमारा बच्चा वाष्पीकरण, वाष्पीकरण क्या है इसके बारे में समझेंगे। पदार्थ की अवस्था बदलने के लिए क्या सदैव ऊष्मा देना या दाब बदलना आवश्यक है? तो हमने क्या लिखा कि कोई भी पदार्थ उसकी अवस्था, उसको रूप में परिवर्तन लाना तो क्या ऊष्मा यानी ताप या दाब बदलना आवश्यक है। क्या अपने दैनिक जीवन में आप ऐसे कोई उदाहरण दे सकते हैं जिसमें बिना क्वथनांक पर पहुंचे हुए क्या कोई द्रव्य अवस्था में आ जाता है? जल को खुला छोड़ देने पर धीरे धीरे वाष्प में परिवर्तित हो जाता है, गीले कपड़े सूख जाते हैं। इन दोनों उदाहरण में जल का क्या प्रभाव? गीले कपड़े तापमान के साथ धीरे धीरे सूख जाता है। हम जानते हैं कि पदार्थ के कण हमेशा गतिशील होते हैं और कभी रुकते नहीं। एक निश्चित तापमान पर गैस, द्रव्य, ठोस के कणों में विभिन्न मात्रा में गतिज ऊर्जा होती है। चाहे ठोस हो, द्रव हो, चाहे गैस हो, उसमें निश्चित मात्रा में गतिज ऊर्जा होती है, वो कभी रुकते नहीं है। द्रवों में सतह पर स्थित कणों के कुछ अंशों में इतनी गतिज ऊर्जा होती है, किसके? द्रवों के सतह पर, कि वे दूसरे कणों के आकर्षण बल से मुक्त हो जाते हैं। क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव्य के वापस वाष्प में परिवर्तन की प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहलाते हैं।
कि जो कोई कहीं पानी लेते हैं तो ऊपर का पार्ट होता है वो आकर्षण से मुक्त होकर वाष्प में बदल जाता है क्वथनांक से कम तापमान पे, तो उसको हम क्या बोलते हैं? वाष्पीकरण। कैसे होता है? दूसरे कणों के आकर्षण बल से मुक्त हो जाते हैं। कुछ ही कण सतह को छोड़ के ऊपर कण मुक्त हो जाते हैं, क्वथनांक से कम तापमान पे वो द्रव्य में से वाष्प में बदल जाते हैं, उसे हम वाष्पीकरण कहते हैं। तो वाष्पीकरण में हम क्या पढ़ेंगे? पहला, वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कारक। वाष्पीकरण को कौन से कारक प्रभावित करते हैं उसके बारे में पढ़ें। इस क्रियाकलाप से माध्यम से इसे समझाते हैं। ये क्रियाकलाप दे रखा है। क्या है क्रियाकलाप? एक परखनली में पाँच एम एल जल लें, इसे खिड़की के पास या पंखे के नीचे रख दें। कितना जल लेना? पाँच एम एल खिड़की या पंखे के पास रख दें। खुली रखी चीनी मिट्टी की प्याली में पाँच एम एल जल भर के इसे खिड़की के पास या पंखे में नीचे रख दें। एक में नॉर्मल पानी, दूसरे में खुली रखी चीनी मिट्टी की प्याली। दूसरा आगे क्या है? चीनी मिट्टी की प्याली में पाँच एम एल जल रख उसे कक्षा की स्थिति से अलमारी के अंदर रख दें। कमरे का तापमान नोट करें। क्या सभी परिस्थितियों वाष्पीकरण में लगे समय या दिन को नोट करें। तो वाष्पीकरण किसमें जल्दी होता है वो आपको नोट करना है। बारिश के दिन भी इन क्रियाकलापों को करके अपना परीक्षण करें, बारिश के दिनों में करना है। वाष्पीकरण के निम्नलिखित तथ्यों के बारे में आप क्या अनुमान लगा सकते हैं? तापमान का प्रभाव, सतह का क्षेत्र, वायु की चाल। आपने ध्यान दिया होगा कि वाष्पीकरण की दर निम्नलिखित के साथ बढ़ती है। वाष्पीकरण की दर किसके साथ बढ़ती है वो अभी हम यहाँ पे पढ़ेंगे। सतह क्षेत्र पर पहला क्या है? सतह क्षेत्र पर। अब हम जानते हैं कि वाष्पीकरण एक सतही प्रक्रिया है। सतही क्षेत्र बढ़ने पर वाष्पीकरण की दर भी बढ़ जाती है। जैसे कपड़े सुखाने के लिए हमें उन्हें फैला देते हैं, कपड़े उसको फैलाते हैं तो जल्दी सूखता है, तो हम समझते हैं। दूसरा, तापमान में वृद्धि। तापमान बढ़ने पर अधिक कणों को पर्याप्त गतिज ऊर्जा मिलती है, जिससे ये वाष्पीकृत हो जाते हैं। सतह क्षेत्र से भी होता है। दूसरा तापमान, तापमान गतिज ऊर्जा अधिक होती है और जल्दी वाष्पीकृत होती है। दूसरी आर्द्रता में कमी। पहला क्षेत्र, दूसरा तापमान, तीसरा हम क्या पढ़ेंगे? आर्द्रता में कमी। वायुमंडल में विद्यमान जल वाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं।
आपको ध्यान रखना आर्द्रता किसे कहते हैं, यह परीक्षा में आ सकता है। तो क्या है? वायु में विद्यमान जल वाष्प, जल वाष्प की मात्रा को, जल वाष्प की जितनी मात्रा उसको हम क्या बोलते हैं? आर्द्रता बोलते हैं। किसी निश्चित तापमान पर हमारे आसपास की वायु में एक निश्चित मात्रा में जल वाष्प होता है। जब वायु में जल कणों की मात्रा पहले से ही अधिक हो गई तो वाष्पीकरण की दर घट जाती है। अगर जल की मात्रा पहले की तुलना में अधिक होगी तो वाष्पीकरण की दर घट जाती है। जैसे कि उमस बोलते हैं, उसमें जल वाष्प ज़्यादा होता है, आर्द्रता ज़्यादा होती है तो उसमें वाष्पीकरण की दर कम हो जाती है। आगे क्या है? वायु की गति में वृद्धि। हम जानते हैं कि तेज वायु में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। वायु के तेज होने से जल वाष्पीकरण वायु के साथ उड़ जाते हैं, आसपास के जल वाष्प की मात्रा घट जाती है। तेज वायु होगी तो जल वाष्प की मात्रा कम हो जाएगी, वाष्पीकरण जल्दी हो जाएगा, तापमान भी जल्दी होगा, वायु से गति जल्दी होगा, सतह से जल्दी होगा, कम किसमें होगा? आर्द्रता में। आपको ध्यान रखना, जब आर्द्रता उमस होगी उस समय वाष्पीकरण कम होगा, ये आपको ध्यान रखना। दूसरा प्रभाव क्या? वाष्पीकरण के कारण गतिशीलता कैसे होती है? वाष्पीकरण के कारण गतिशीलता कैसे होती है उसके बारे में पढ़ेंगे। खुले हुए बर्तन में रखे द्रव में निरंतर वाष्पीकरण होता है। वाष्पीकरण के दौरान कम हुई ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने के लिए द्रव्य के कण अपने आसपास से ऊर्जा अवशोषित कर लेते हैं। इस तरह आसमान से ऊर्जा से आसपास से ऊर्जा अवशोषित होने के कारण शीतलता आ जाती है। आसपास की ऊर्जा लेता है तो शीतलता आ जाती है। जब आप एसीटोन नाखूनों की पॉलिश हटाने वाले द्रव्य, एसीटोन किसे बोलते हैं? जो नाखून पे पॉलिश लगे तो उसको हटाने वाला को अपने हथेली पर गिराते हैं तो क्या होता है? इसके कारण आपकी हथेली या उसके आसपास से ऊर्जा प्राप्त कर लेते हैं और वाष्पीकृत हो जाता है, जिससे हथेली पर शीतलता महसूस होती है। तेज धूप वाले गर्म दिन के बाद लोग अपनी छत या खुले स्थान पर जल छिड़काते हैं। कब? जब तेज धूप होती है तो अपनी छत पर खुले स्थान पर जल छिड़काते हैं, क्योंकि जल के वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा गर्म सतह को शीतल कर देती है। शीतल है ना, ठंडा कर देती है, वो ठंडा महसूस होता है, इसलिए हम घरों में आगे कहीं हमें पानी को छिड़कते हैं। क्या आप वाष्पीकरण के कारण शीतल होने के और उधर दे सकते हैं? गर्मियों में हमें सूती कपड़े क्यों पहनने चाहिए? वो शीतलता, गर्मियों में सूती कपड़े पहनने से शीतलता में वो ठंड मिलती है।
शारीरिक प्रक्रिया के कारण गर्मियों में हमें ज़्यादा पसीना आता है, जिससे हमें शीतलता मिलती है, जैसा कि हम जानते हैं। बाष्पीकरण के दौरान द्रव्य की सतह के कारण हमारे शरीर या आसपास से ऊर्जा प्राप्त करके वाष्प में बदल जाते हैं। बाष्पीकरण की प्रस्तुत ऊष्मा के बराबर उसमें ऊर्जा हमारे शरीर से अवशोषित हो जाती है, जिससे शरीर शीतल हो जाते हैं। चूँकि सूती कपड़ों में जल का अवशोषण अधिक होता है, इसलिए हमारा पसीना उसमें अवशोषित हो जाकर वायुमंडल में आसानी से वाष्पीकृत हो जाते हैं। जो जो हमें पसीना आता है वो क्या करता है, सूती कपड़ा क्या अवशोषित कर लेता है और इसलिए हमें शीतलता में ठंडी महसूस होती है। तो अभी हमारा यहाँ पे पार्ट कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट हम पार्ट नंबर दो पढ़ेंगे। पूरा पार्ट देखते रहे। जय हिंद, जय भारत।